मेरे प्यारे बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने इस figure कम लिखा हूआ है इसको समझने का प्रियास किया कि यह stick का क्या मतलब है किप का क्या मतलब है, यहां जो एक woman है, इसके हाथ में broken chain क्या मतलब हैं सब अग्यरा, वग्यरा हम लोगों ने पढ़ा ठीक है और इसमें ये जो tablets हैं ये list हैं ये declaration of rights हैं कि नागरिकों को फ्रांस के नागरिकों को जो rights मिले हैं ये वो सब लिखा हुआ है ये जो की लेकिन इसको अब धियान से देखिएगा तो ये french language में लिखा हुआ है जो की आपको समझ में नहीं आएगा ठीक है इसे ही English में translate करके यहाँ पे लिखा हुआ है सोर्स C में declaration of rights of men and citizens व्यक्ति को और नागरिकों को जो अधिकार मिले हुए हैं उसकी ये घोशना पत्र है उसका घोशना किया जा रहा है कि क्या क्या अधिकार मिले हुए हैं पहला, men are born and remain free and equal in rights व्यक्ति जब जन्म लेता है तो सोतंत्र होता है और सोतंत्र जीवन जीता है और सभी व्यक्ति के पास समान अधिकार होने चाहिएं किसी व्यक्ति को समाज में कम नहीं होने चाहिए है अधिकार या किसी व्यक्ति को समाज में अधिक अधिकार नहीं होने चाहिए है सबको बराबर अधिकार होने चाहिए The aim of every political association is the preservation of the natural and inalienable rights of man Natural Rights का मतलब होता है कि वैसे अधिकार जो हमारे जन्म लेते ही हमें मिल चुके हैं और In-Aleneable Rights का मतलब होता है कि वैसे अधिकार जो हमसे कोई छीन नहीं सकता है उसे In-Aleneable Rights बोला जाता है तो Point No.2 का ये मतलब हुआ कि जितने भी Political Association है Political Association का मतलब Parliament हो गया, सरकार हो गई या वैसी संस्था हैं जो हमारे उपर रूल कर रही है तो वैसी कोई भी संस्था हैं जो Political Associations है उनका सारो Political Associations का ये एम होना चाहिए ये उदेश होना चाहिए कि वो हमारे Natural और In-Aleneable Rights की सुरक्षा करे उसको Preserve करके रखे, उससे कोई नुकसान नहीं पहुंचे ये Natural और In-Aleneable Rights क्या-क्या है For example, Liberty, Property, Security और Resistance to Operation मतलब Liberty मतलब हमारी स्वतनतरता होनी चाहिए हमारे पास Property मतलब हम संपत्ती बनाने का अधिकार होना चाहिए Security मतलब हमें हमें सुरक्षा होनी चाहिए हमारी और Resistance to Operation का मतलब है कहीं अगर हमारे आखों के सामने किसी की उपरत्यचार हो रहा है तो हम उसका विरोध करना चाहिए, ये विरोध करने का अधिकार होना चाहिए Sovereignty को हिंदी में बोलते हैं संप्रभूता और संप्रभूता का अर्थ होता है कि जब किसी कंट्री के पास उसे अपना decision लेने का पूरा अधिकार होता है तो उसे Sovereignty बोला जाता है जैसे कि आप हमारे देश को देखिए कि हमारा देश 1947 के पहले भी हमारा देश था और 1947 के बाद भी हमारा देश था लेकिन 1947 के पहले हमारा देश यानि कि इंडिया का जो total decisions है वो ब्रिटेन की government लेती थी ब्रिटेन की महरानी लेती थी तो 1947 के पहले हमें अपना decision लेने का अधिकार नहीं था 1947 के बाद जब हमाजाद होगे तो हमें अपना decision लेने का अधिकार मिल चुका है है अभी हमारे पास तो अभी इंडिया जो है इंडिया के पास sovereignty है लेकिन 1947 के पहले इंडिया के पास sovereignty नहीं थी तो sovereignty का मतलब होता है अपना कोई भी decision लेने की छमता अपने पास रखना किसी दूसरे के पास नहीं होना ठीक है आईए पढ़ते हैं आगे तो no group or individual may exercise authority that does not come from the people अब ये बोल रहा है कि किसी nation कोई भी nation होता है याने कोई भी देश होता है तो सारी की सारी sovereignty किस के पास होनी चाहिए नेशन के पास महीं होनी चाहिए ठीक है और nation के पास sovereignty कहां से आएगी तो वो people से आएगी ठीक है authority का मतलब होता है शाषन करने का अधिकार या साषन की ओर से मिला हुआ अधिकार और जो authority है वो लोगों की तरब से याने की जनता की तरब से होनी चाहिए यदि जनता के तरब से authority या power नहीं मिला है तो group या individual अपनी authority या power exercise नहीं कर सकते हैं liberty consists of the power to do whatever is not injurious to others इसका मतलब हुआ कि liberty का अर्थ होता है कि ऐसे अधिकार जिससे किसी दूसरे को परिशानी नहीं होनी चाहिए हमें अधिकार तो मिले लेकिन हमें ऐसा अधिकार नहीं मिल जाए तो फिर इसे liberty नहीं बोला जाए तो law का मतलब होता है विधी विधान या इसे उर्दू में कानून बोलते हैं तो कानून के पास या अधिकार है कि ऐसे कानून ही बनने चाहिए जिससे कि समाज में किसी को कोई injury नहीं हो किसी को कोई नुकसान नहीं हो किसी को कोई दिकत नहीं हो किसी को कोई हानी नहीं हो कानून ऐसा बनना चाहिए कि वो कानून क्या करे किसी को ऐसा काम करने से रोके जिससे कि समाज को नुकसान हो या किसी को गलत काम करने से रोके चलते हैं पॉइंट टम्बर शिक्स law is the expression of the general will अर्थ लोग जो चाहते हैं लोगों की जो इक्षा है उसी के हिसाब से law होना चाहिए उनके against उनके will के against कोई law नहीं होना चाहिए All citizens have the right to participate in its formation personally or through their representatives सभी नागरिकों का विधी बनाने में या कानून बनाने में भागिदारी का अधिकार होना चाहिए सिधे रूप से या फिर उनके द्वारा जो चुने हुए प्रतिनिदी हैं वो जा करके law बना सकते हैं All citizens are equal before it सभी नागरिक, विधी, विधान या कानून के सामक्ष सभी लोग समान हैं, equal हैं No man may be accused, arrested, detained, except in cases determined by the law Accused का मतलब होता है किसी के उपर आरोप लगाना Arrest का मतलब होता है उसको गिरिफतार कर लेना और detained का मतलब होता है किसी वेक्ति को कहीं जाने से रोखना या कुछ काम करने से रोखना या उसको कह सकते हैं कि नजर बंद कर देना मतलब law के हिसाब से जो प्रक्रिया है, जो process है उसके बाहर ना किसी को दोशी ठहराया जा सकता है और ना किसी को गिरिफतार किया जा सकता है और ना ही किसी को नजर बंद किया जा सकता है सभी नागरिकों को बोलने लिखने और छापने की स्वतंत्रता है यहाँ पर अब्यूज का मतलब है मिस्यूज करना किसी चीज का दूर उपयोग करना तो यहाँ पर इस 11 नंबर पॉइंट का यह मतलब है कि आदमी को सोतंत्रता है वो कुछ भी बोल सकता है लिख सकता है और छाप सकता है लेकिन यदि यह इस सोतंत्रता का दूरुपयोग करता है तो फिर इसका दाइत वो उसे लेना होगा और उसे पनिश्मेंट के लिए तयार रहना होगा लोगों को टैक्स देना चाहिए इट मस्ट बी एसेस्ट इक्वली और उन और सिटिजन्स इन प्रोपोर्शन तू दियर मीन्स नागरिकों पर उनकी आय के अनुसार समान रूप से टैक्स लगाया जाना चाहिए 17. Since property is a sacred and inviolable rights sacred का मतलब होता है पवित्र और inviolable का मतलब होता है कि जिसको कोई टोड़ नहीं सके या कोई छीन नहीं सके ऐसा अधिकार संपत्ती का जो अधिकार होता है वो आपके पास जो भी संपत्ती है उसे आपसे कोई नहीं छीन सकता है ठीक है? No one may be deprived of it and unless a legally established public necessity requires it उसे आपसे कोई नहीं छीन सकता है जब तक की पूरे समाज को या पूरे देश को उसकी आवशकता पढ़ जाए और जब सारे देश को उसकी आवशकता पढ़ जाएगी आपकी property की तब फिर आपको उसे देना पढ़ेगा लेकिन वो जो है वो लीगल सिस्टम के द्वारा दिमांड होना चाहिए ठीक है? In that case, A, just compensation must be given in advance ठीक है? तो कोई हमारी property है तो उस पर मेरा अधिकार है मुझे उससे कोई नहीं छीन सकता है लेकिन यदि पूरे समाज को और पूरे देश को उसकी जरुवत पढ़ जाएगी तो फिर हमको देना पढ़ेगा हाँ, लेकिन देना पढ़ेगा लेकिन उसके बदले में जो देश है या जो सरकारे है उसे उचित compensation देना पढ़ेगा compensation का मतलब होता है मुआबजा इसको हिंदी में बोलते है छाती पूर्ती देनी पढ़ेगी जैसे कि यह मेरा घर है तो मुझे मेरे घर से कोई बेदखल नहीं कर सकता है इस पर मेरा अधिकार है लेकिन यदि यह पता चल जाए कि मेरे घर के नीचे जो जमीन है उस जमीन के नीचे में कोईले का ख़दान है तो फिर सरकार क्या करेगी वो पुरा area जो है वो हमसे ले लेगी हमको देना पड़ेगा हम यह नहीं बोल सकते हैं कि यह मेरा घर है हम नहीं देंगे क्योंकि वो जमीन के निशे से जो कोईला मिलेगा उससे पूरे समाज का और पूरे देश का भला होगा